Hello students, so today is another lecture on techniques of uh, computer animation. Computer animation की तीन टेक्निक uh, होती है। First is morphing, tweening और Onion skinning. तो स्टार्ट uh, करते हैं मॉर्फिंग से। मॉर्फिंग मॉर्फिंग इसको हम मोशन uh, ट्विनिंग भी बोलते हैं। Motion tweening, it is also called motion tweening. And इसमें क्या होता है कि जो हमारा मॉर्फिंग है, मोशन पिक्चर्स और एनिमेशन में एक स्पेशल इफेक्ट है जो एक इमेज को सीमलेस ट्रांजिशन के हेल्प से दूसरी इमेज में बदल देती है, कहेंगे कि मॉर्फ कर देती है। फॉर एग्जाम्पल, एक मूवी में एक हीरो है, एक सुपर हीरो है, वो दौड़ते दौड़ते एक नॉर्मल इंसान से सुपर हीरो बन जाता है, तो that is called morphing. एक इमेज से दूसरी इमेज में चेंज हो गया। या और एक डेफिनेशन है, morphing refers to the procedure where one face changes into totally different face in a smooth manner. Morphing एक प्रोसीजर है जिसमें एक फेस को दूसरे फेस में स्मूथ मैनर में चेंज कर देते हैं। मतलब एक फेस है किसी भी चीज़ का तो बिल्कुल दूसरा फेस बन जाएगा। जैसे भी एग्जांपल में हमने बताया एक सुपर हीरो है, वो दौड़ते दौड़ते नॉर्मल इंसान से सुपर हीरो बन जाता है। जैसे कि इस एग्जांपल से देख सकते हैं आप, यहाँ पे एक लड़की, नॉर्मल लड़की का फेस है तो वो धीरे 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 एक लायन का फेस बन गया है, तो that is morphing. Okay, और morphing in very simple word एक एनिमेशन की टेक्निक है जिसमें एक इमेज को धीरे धीरे दूसरी इमेज में बदला जा सकता है। ओके, और एक डेफिनेशन की हेल्प से और समझ सकते हैं, morphing is a process in which source image is gradually distorted and vanished while producing the target image. Source image जो अभी हमने एक लड़की का फेस देखा है, टारगेट इमेज के उसे एक शेर की इमेज में बन जाना है। तो जो सोर्स इमेज थी हमारी वो धीरे धीरे क्या हुई, डिस्टॉर्ट और वैनिश्ड, ख़त्म हो गई वो जब हमने टारगेट इमेज प्रोड्यूस हुई। ओके, तो next is tweening. Next is tweening. Tweening क्या है? ट्विनिंग को हम शेप मोशन भी बोलते हैं, शेप मोशन या फिर इन बिटवीनिंग। इन बिटवीनिंग क्यों कहते हैं? आ, क्योंकि ट्विनिंग दो, ये दो इमेज के बीच में इंटरमीडिएट फ्रेम को जनरेट करने की एक प्रोसेस है जिसमें इस तरह का जो आभास या अपीयरेंस या इल्यूजन होता है जिस जैसे पहली इमेज से ही धीरे धीरे दूसरी इमेज निकल रही है। ओके, तो कह सकते हैं the process of generating intermediate frame, the process of generating intermediate frame between two images to give the appearance that the first image involves smoothly into the second image. ये जो अभी हमने एक एग्जांपल देखा है, एक लड़की के फेस से शेर का फेस बन गया, तो उसके बीच में जो भी इंटरमीडिएट फ्रेम्स हैं उन वो जो जनरेट होते हैं वो हमारी होती है ट्विनिंग। ओके, और बेसिकली ये शेप मोशन इसको कहते हैं, ये शेप पर काम करती है। तो एक और डेफिनेशन हम देख सकते हैं, tweening is the technique of producing intermediate frame so that one image transmission gradually into another. ये इंटरमीडिएट फ्रेम को बस सिंपली आपको याद रखना है कि इंटरमीडिएट फ्रेम को प्रोड्यूस करता है। ओके, जो ट्विनिंग है वो इंटरमीडिएट फ्रेम है between the two images where these frames are slightly different from the one another. क्योंकि अभी हमने ये इमेज देखी, because ये शेप पर काम करता है तो हम इस एग्जाम्पल की हेल्प से देखेंगे। यहाँ पे एक ये स्क्वायर है और वो धीरे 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 चेंज होते होते सर्कल में कन्वर्ट हो गया है। ओके, तो ये जो हमारे बीच के फ्रेम्स हैं, ये जो जनरेट हुए हैं वो ट्विनिंग है। ट्विनिंग दो इमेजेस के बीच इंटरमीडिएट फ्रेम को जनरेट करने की एक प्रक्रिया है, ताकि यह दिखाया जा सके कि पहली इमेज दूसरी इमेज में आसानी से विकसित होती है। Okay, I am so sorry. और जो इंटरमीडिएट फ्रेम्स हैं वो slightly different from the previous one या one another. Okay, and the last key point, tweening is the key process in all type of animation including computer animation. ये की प्रोसेस है क्योंकि आपने बहुत सारी एनिमेशन मूवीज़ देखी होंगी, तो उनमें जो भी मैंने एक एग्जांपल लिया था, सबसे कॉमन एग्जांपल है कि दौड़ते दौड़ते एक या कोई हीरो है वो किसी सुपर वो हीरो में कन्वर्ट हो गया, तो ये होता है। और last one is onion skinning. Onion skinning में एक एग्जांपल मैं यहीं पे दिखाना चाहूँगी आपको कि एक हॉर्स है, हॉर्स की ये थोड़े ट्रांसपेरेंट इसकी लेग्स आपको दिखाई दे रही होंगी, तो इनमें हम बहुत सारे फ्रेम्स को एक साथ इसका टाइम सेट करके और लेयर्स की फॉर्म में हम इसको रखते हैं और इसका टाइम सेट कर देंगे तो ये हॉर्स लगेगा कि ये दौड़ रहा है। तो यहाँ पे एक स्किन हमारी ये हो गई, ये फर्स्ट, फिर ये सेकंड, फिर थर्ड, ये अलग-अलग लेग्स की लोकेशन है। जबकि ओके, तो जैसे जैसे ये दौड़ रहा है तो उसकी जो टेल है उसमें भी डिफरेंस आ रहा है। Okay, I hope we can see this. Okay, तो जब हम इसका टाइम सेट करेंगे, ये होगी एक के ऊपर एक, क्योंकि हमने लेयर्स रखी हुई है तो इनको बोलेंगे हम Onion skinning. Onion skinning एक ऐसी टेक्निक है जिसमें बहुत सारे फ्रेम्स को एक साथ एनिमेटेड कार्टून बनाने और पिक्चर को एडिट करने के लिए यूज़ किया जाता है। तो ये थे हमारे तीन technique for computer animation.
Morphing, tweening and onion skinning. Next lecture में हम लोग पढ़ेंगे मॉर्फिंग और ट्वीनिंग में डिफरेंस।